नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मेरे भाई, थोड़ा सा हमने आपको रेट जो है वो नॉर्मल वाला रेट ना देके कुछ इस प्रकार का रेट दिया है। अब इसके ऊपर एक सवाल का आंसर सेम टाइप में दे दीजिए। कहा कि एक वस्तु को तेरह सही एक बटे चार के लाभ पर बेचा जाता है, अगर इसे छिहत्तर दशमलव सात रुपये अधिक में बेचा जाता तो लाभ हमारा इतना जो है वो होता। वस्तु का लागत मूल्य का पचास परसेंट बता दीजिए कि लागत मूल्य का हमारा पचास परसेंट क्या है। छोटू मोटू question. An article is sold at a profit of thirteen whole one by four percent, इतने परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा जा रहा था, ठीक है। Had it been sold for rupees इतना more the profit would have been इतना, ठीक है, तो हमें इतने का प्रॉफिट होता। तो fifty percent of the cost price of the article, तो आर्टिकल का हमारा फिफ्टी परसेंट कितना होगा ये बताओ। अब जैसे मानो अगर हम बात करते हैं, ठीक है, अगर हम छोटी सी चीज़ों को समझते हैं तो ऐसे मान लो मेरे भाई कि जैसे पहले क्या था, तो पहले हमारा सौ परसेंट, पहले हमारा दस परसेंट का प्रॉफिट होता था, अब हमारा तीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो मुझे एक्स्ट्रा कितना मिला, तो बोलोगे सर आपको एक्स्ट्रा बीस परसेंट मिला है। उसी तरीके से अगर हम बात करें तो सीपी जो रहता है दोस्त मेरे, क्या रहता है, सीपी हमारा बीच में रहता है, ठीक है। पहले मुझे यहाँ पर तेरह सही एक बटे चार, ये एक बटे चार हमारा कितना होता है, पॉइंट टू फाइव होता है। तो यानी अगर हम बात करते हैं तो पहले मुझे जो प्रॉफिट मिलता था वो कितना मिलता था, तेरह पॉइंट दो पाँच परसेंट का मुझे प्रॉफिट मिलता था। दूसरे वाले केस की अगर हम प्रॉफिट देखें तो दूसरे वाले केस में हमारा प्रॉफिट क्या होगा, सोलह सही एक बटे पाँच, पाँच इसको भाग करेगा पॉइंट टू बार में, तो ये हमारा हो जाएगा सिक्सटीन पॉइंट मेरे भाई टू जीरो। आप अगर देखेंगे इसमें से इसको माइनस करके तो आपको लगभग कितना मिलेगा ये बताओ। तो आप बोलते सर अगर ये सोलह पॉइंट टू फाइव रहता तो इसमें सीधे सीधा घटाते तो तीन आ जाता, लेकिन यहाँ पर ये पॉइंट फाइव हमारा कम है तो ये हो जाएगा टू पॉइंट नाइन फाइव परसेंट। कितना हो जाएगा मेरे भाई, टू पॉइंट नाइन फाइव परसेंट। नहीं यकीन हो तो इसमें से आप इसको जोड़ के देख लीजिए, आपको मेरे भाई यही मिलने वाला है, ठीक है, यानी इतना परसेंट। तो यहाँ पर जो 76.7 है भाई, तो 76.7 हमारा कितने का मान होगा, तो बोलोगे सर ये 2.95 का मान होगा। और मुझे पूरा कॉस्ट प्राइस नहीं बताना है, अपने कॉस्ट प्राइस का 50% बताना है, यानी कितने की वैल्यू बतानी है, तो कॉस्ट प्राइस का 50% यानी मेरे भाई 50 का मान हमें बताना है। वही बात है, दशमलव हटा दीजिए तो यहाँ 100 आना है और यहाँ दशमलव हटाएंगे तो आपका 10 आना है, ठीक है। आप इसे ख़त्म कर लीजिए, ज़ीरो से आपका ज़ीरो हो जाएगा। बाकी ये पाँच का मल्टीपल है तो ये पाँच से जाएगा, पाँच का मेरे भाई पाँच गुना पच्चीस और पाँच नवा पैंतालीस, और आपका ये पाँच से कितनी बार में गया तो आपका दस बार में गया।
फिफ्टी नाइन से हम इसे काट सकते हैं, मेरे भाई तेरह बार में जाएगा, ठीक है। तेरह का नौ गुना एक सौ सत्रह का सत्रह, आप सात आपका ग्यारह पास में, तेरह पच्चीस पैंसठ ग्यारह छिहत्तर हो गया। तो ये कुल मिलाकर कितना आंसर हो जाएगा, तेरह सौ मेरे भाई आंसर होगा, ये हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्लियर है ये बात? यहाँ पर कितना आंसर होगा तो हमारा तेरह सौ ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो हमारा डेटा भी हमें देखते रहना है सवाल को बनाते वक्त, नहीं तो बहुत परेशानी हमें हो जाएगी, ठीक है। बाकी जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि 2022 और 23 में हमारे जितनी भी परीक्षा हुई है, जैसे सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल हो गया, आईसीएआर का पेपर हो गया, आईएआरआई का पेपर हो गया, सिलेक्शन पोस्ट 11 हो गया, सीडीएस का पेपर हो गया, तो आपको इनको अलग-अलग लगाने की आवश्यकता नहीं है। इनके जो बेस्ट क्वेश्चन होंगे मैं आप लोगों के लिए फिल्टर आउट करके उसको चैप्टर वाइज करवाते जाऊँगा। तो अभी देख लीजिए आप सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल बहुत ही टॉप लेवल का मेरे भाई पेपर था, ठीक है, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे। तो ये पेपर आपका फरवरी 2023 में हुआ था। ये सवाल को आप देखिए क्या कहा गया। नॉर्मल सा क्वेश्चन मैंने अभी एक डाला है क्योंकि स्टार्टिंग है अभी प्रॉफिट लॉस का, तो कि आपको बेनिफिट हो यहाँ पे। तो कहा गया एक व्यापारी ने एक हज़ार पचास रुपये में सामान को खरीदा है और उसी दिन उसे बारह सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच रुपये में दस महीने के क्रेडिट पर बेच दिया। इस प्रकार चार परसेंट का लाभ कमाता है, प्रतिवर्ष ब्याज दर ज्ञात करिए। देखा ना आपने सवाल को, ये सवाल प्रॉफिट लॉस के साथ साथ सिंपल इंटरेस्ट को भी अपने साथ समेटे हुए है। समझ रहे हैं मेरी बात को लेके। और जनरली लोगों का दिमाग काम ही नहीं करेगा, यही फायदा होता है नया सवाल लगाने का। एक होता है कि आपने घिसे पिटे सवाल लगाए और बस उसी में आप खुश हैं और आपको लगता है कि आपको असीम ज्ञान प्राप्ति है प्रॉफिट एंड लॉस की, अच्छी बात है, उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन जो नए सवाल होते हैं ना, तो उनको भी साथ के साथ एनकाउंटर किया करो क्योंकि वो काफ़ी कुछ नया सिखा जाते हैं। इसलिए मैंने कहा था आपके हिस्से की मेहनत मैं करूंगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसे ऐसे क्वेश्चंस खुद मैं निकाल के लेके आऊँगा और इनके स्मार्ट अप्रोच भी मैं आपको बताऊंगा। बस एक ही काम करना है और वो ये क्लास को देख बस। तो आप इस सवाल को देखो, किसी व्यक्ति ने सामान को खरीदा एक हज़ार पचास में और उसी दिन बेच दिया है, रखा भी नहीं है अपने पास, उसी दिन बेच दिया तो ब्याज नहीं लगेगा सेम डे पे। और कितने में बेचा तो बारह सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच में बेचा है। और कितने के क्रेडिट पर बेचा है सामने वाले को, तो मेरे भाई दस महीने के क्रेडिट पे, ठीक है। और फायदा कितने का हुआ है तो चार परसेंट। रेट क्या है समझिए, वो व्यक्ति इतने रुपए में सामान को खरीदता है और वो इतने रुपए में सामान को बेचता है और उसको यहाँ इतने परसेंट का प्रॉफिट होता है, ठीक है, वो उसको इतने रुपए का प्रॉफिट होता है। पूरे सवाल का अगर हम सार समझें तो ये सवाल का पूरा का पूरा जो समरी है वो क्या है। मैं एक पर्सन हूँ, मैंने यहाँ पर एक सामान को इतने रुपए में खरीदा है और उसी दिन मैंने इतने रुपए में जो है दस महीने के क्रेडिट पर बेच दिया है, ठीक है, कि कोई दस महीने के बाद मुझे पैसे दे देना इस तरीके से करके, और मुझे चार परसेंट का ही लाभ होता है। तो प्रति वर्ष जो है ब्याज का दर मेरे ऊपर क्या लगेगा, क्रेडिट पर मैंने बेचा हुआ है, ठीक है, तो ब्याज का दर मेरे भाई क्या लगेगा। तो अब ऐसे सिचुएशन में मेरी जो कमाई होगी वो थोड़ी कम होगी, ठीक है। अगर मैंने क्रेडिट पे इसको नहीं दिया होता तो शायद मैं यहाँ पर कुछ ज़्यादा कमा लेता, चूँकि मैंने यहाँ क्रेडिट में दे दिया है तो कैसे होगा क्या होगा वो समझिए।
पहली बात तो हम देखेंगे यहाँ पर हमें प्रॉफिट जो मिला है वो हमें कितने का मिला है। तो आप बोलेंगे सर प्रॉफिट आपका क्या है, सेलिंग प्राइस में से अपने कॉस्ट प्राइस को घटा दीजिए तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा। यानी अगर हम बात करते हैं तो बारह सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच में से मेरे भाई आप घटा दो कितना, एक हज़ार पचास घटा दो, ठीक है, तो ये आपका कितना हो जाएगा, 178.5 मेरे भाई हो जाएगा सीधा। कितना हो जाएगा तो 178.5, आप देख रहे हैं ना यहाँ पे <clears throat> 178.5, इसमें से इसको घटाने पे इतने का प्रॉफिट, ये इतने का प्रॉफिट होना चाहिए था, ठीक है, इतने का प्रॉफिट मेरे भाई होना चाहिए था, लेकिन कहा गया कि इस प्रकार चार परसेंट का ही लाभ कमाया है उसने, तो यानी उसने कमाया कितना है, जो उसने मेरे भाई कमाया है वो कितना कमाया है। तो आप यहाँ पर बोलोगे तो बोलोगे सर देखिए एक हज़ार पचास का चार परसेंट, एक हज़ार पचास का मेरे भाई कितना, तो एक हज़ार पचास का मेरे भाई चार परसेंट यहाँ पे। वही बात है, ज़ीरो से ज़ीरो खत्म, दो से दो, दो से पाँच और पाँच से कितना दोस्तों यहाँ इक्कीस, यानी उसने इतने रुपए का लाभ कमाया है। तो उसको यहाँ पर इतने का लाभ होना था, लेकिन उसने कमाया कितना, बयालीस, तो बाकी पैसा कहाँ गया, तो बाकी पैसा मेरे भाई ब्याज के रूप में चला गया। बाकी पैसा कहाँ चला गया, तो बाकी पैसा दोस्त यहाँ पर ब्याज के रूप में चला गया। यानी अगर हम बात करते हैं तो ब्याज उसका कितना लगा है, तो ये बोलोगे सर ब्याज जो है इसमें से आप इसको माइनस कर दीजिए, 178 में से 140, अ, 178 में से 42 को माइनस कर दीजिए, तो आप यहाँ बोलेंगे सर देखिए 136.5 कितना हो जाएगा, यानी इतने रुपए का सर हमारा क्या लगा है, तो इतने रुपए का हमारा ब्याज लगा है। इतने रुपए का मेरे भाई क्या लगा है, तो इतने रुपए का हमारा ब्याज लगा है। और ये ब्याज मेरे भाई कितने महीनों में लगा है, तो 10 महीनों के क्रेडिट पे लगा हुआ है। तो आप मुझे बताओ ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, तो बोलोगे सर सिंपल इंटरेस्ट बराबर P into R into T upon क्या हो जाएगा hundred, P into R into T upon hundred, ये फॉर्मूला होता है। बस इसी में आप मेरे भाई फिट करिए। आपको कितने का ब्याज मिला, तो बोलोगे सर 136.5 का ब्याज मिला है। प्रिंसिपल आपका क्या है दोस्त, तो प्रिंसिपल आपका 1050 है, ठीक है। रेट के बारे में बात करते हैं, वहीं तो निकालना है। टाइम के बारे में बात करेंगे तो 10 महीना, और ये 10 महीना को साल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, तो 12 से मेरे भाई डिवाइड करोगे, और इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा, इंटू यहाँ पर हो जाएगा 100। बस यहाँ से रेट कैलकुलेट कर लो, आपका आंसर मेरे भाई आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो दशमलव हटाओगे नीचे आपका 10 आ जाएगा। कैलकुलेट कर लो भाई, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो खत्म, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो खत्म। और यहाँ पर क्या उपाय है आपके पास, तो आपके पास सॉल्यूशन यहाँ ये है, जैसे आपने काटा 3 से मेरे भाई काटेंगे तो 35 बार में आपका ये कटेगा, और 3 से काटेंगे तो आपका ये 4 बार में कटेगा। और आप क्या कर सकते हैं, 35 से डायरेक्ट इसको काट सकते हैं, 35 का मेरे भाई 4 गुना कितना हो जाएगा, पैंतीस का चार गुना जो है, ठीक है, आपका 140 हो जाएगा। पैंतीस का तीन गुना कितना, तो पैंतीस का तीन गुना 105। अगर हम 105 यहाँ ले जाते हैं तो मेरे भाई कितना होगा, 105 यहाँ ले जाते हैं तो फिर 315 हो जाएगा। और 35 का मेरे भाई ये कितना गुना हो जाएगा, नौ पचे पैंतालीस, नौ तिरके सत्ताईस, चार इकतीस। बिल्कुल आप सीधा सीधा मेरे भाई इसको 35 से उड़ा दो। देखो 35 से अगर आप इसे काटोगे तो 35 का मेरे भाई पहली बात तो तीन गुना कितना होगा, 35 का तीन गुना 105 होगा, 105 होगा तो 315 बचेगा। और फिर उसके बाद 35 को आप 9 से गुना करो मेरे भाई तो 315 यानी 39 बार में ये जाने वाला है, ठीक है। तो अगर हम रेट की बात करते ही हैं, अगर हमें रेट की बात करना ही है तो कुछ नहीं, ये चार को इससे मल्टीप्लाई करके 10 से भाग कर दो तो 39 का चार गुना कितना हो गया, चार तीन बीस, ठीक है, एक सौ बीस और नौ चौके छत्तीस यानी एक सौ छप्पन, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स मेरे भाई कितना आ जाएगा लगभग लगभग नियरेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इसको जब आप गुना करेंगे तो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स के करीब में आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरे भाई जाने वाला है यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। आओ क्वेश्चन नंबर पाँच देखो। अब क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे एक स्पेशल कंसेप्ट पे है। अक्सर जैसे हम बात करते हैं तो हमें जो प्रॉफिट होता है या लॉस होता है वो मेरे भाई क्या होता है, तो वो हमारे कॉस्ट प्राइस पर होता है, ठीक है। लेकिन हमारा सेलिंग प्राइस पर भी जो है वो प्रॉफिट या लॉस के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे मैंने कहा कि दो लोग हैं, एक व्यक्ति मेरे भाई क्रय मूल्य पर 20% का लाभ कमा रहा है और एक व्यक्ति विक्रय मूल्य पर 20% का लाभ कमा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे अगर हम बात करेंगे तो किस तरीके से जो है वैसे सवालों को हम सॉल्व करते हैं, कैसे हम उसको टैकल करते हैं। तो ज़रा आप इस क्वेश्चन को देखिए, one of the favourite question है, ठीक है। नीरज और दीपक के दो दोस्त हैं, मतलब नीरज और दीपक दो दोस्त हैं। नीरज विक्रय मूल्य पर अपना लाभ परसेंट की गणना करता है और दीपक क्रय मूल्य पर अपने लाभ परसेंट की गणना करता है। यदि दोनों 20% का लाभ कमाने का दावा करते हैं और वहाँ वास्तविक लाभ के बीच का अंतर सौ रुपये है, तो दोनों के विक्रय मूल्य समान है, तो उनका विक्रय मूल्य क्या होगा। दो दोस्त हैं मेरे भाई, very interesting question. There are two friend Neeraj and Deepak. Neeraj calculate his profit percent on SP, उसको जो प्रॉफिट मिलता है वो सेलिंग प्राइस पे, और दीपक को जो प्रॉफिट मिलता है वो कॉस्ट प्राइस पे, और दोनों को मेरे भाई 20% का प्रॉफिट मिलता है, ठीक है। तो बोला गया यहाँ पर find and the difference between their actual profit is hundred. दोनों का जो एक्चुअल प्रॉफिट का डिफरेंस है वो सौ रुपये का है, और साथ में ये भी कहा गया कि दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है, तो वो सेलिंग प्राइस की वैल्यू हमारी कितनी होगी। अब एक बात बताते हैं, जैसे मान लीजिए कि अगर मैंने कहा कि एक व्यक्ति को देखो प्रॉफिट परसेंट ऑन किस पे मिले, तो प्रॉफिट परसेंट ऑन सीपी को हम कैसे लिखते हैं और प्रॉफिट परसेंट ऑन एसपी को हम कैसे लिखते हैं, ज़रा दोनों बातों को समझिएगा यहाँ पे। अगर मान लीजिए सीपी पर बात करते हैं किसी व्यक्ति को 20% का लाभ हुआ, और अगर हम एसपी पर बात करते हैं यहाँ पर 20% का लाभ हुआ, तो इनके मतलब क्या होते हैं और इनके रेशियो हम कैसे लिखते हैं वो देखो भाई। तो यहाँ 20% का मतलब कितना होता है, एक बटे पाँच होता है, ठीक है। यहाँ जो लाभ मिला है वो सीपी के ऊपर मिला है, तो नीचे वाली वैल्यू को हम सीपी कहते हैं और ऊपर वाली वैल्यू को हम प्रॉफिट कहते हैं।
और यहाँ जो लाभ मिला है मेरे भाई वो एक बटे पाँच है, तो ये हमें एसपी के ऊपर मिला है, तो नीचे वाले को हम एसपी बोलेंगे और ऊपर वाले को हम प्रॉफिट बोलेंगे। समझ में आ रहा है बात यहाँ पे? यहाँ क्रय मूल्य के ऊपर लाभ मिला है तो नीचे वाला क्रय मूल्य कहलाता है, यहाँ विक्रय मूल्य पर मिला है तो नीचे वाला विक्रय मूल्य कहलाता है। अब अगर हम यहाँ रेशियो देखने की बात करें तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, रेशियो देखने की बात करते हैं तो यहाँ पर सीपी और एसपी का रेशियो कितना होगा और यहाँ पर सीपी और एसपी का रेशियो कितना होगा, ज़रा दोनों देखिए। तो आप यहाँ पर बताइए आपने सामान खरीदा कितने में, तो पाँच रुपये में। पाँच रुपये में एक का लाभ हो गया तो बेचा कितने में, छः रुपये में। समझ गए मेरी बात को यहाँ पे। और उसके बाद अगर आप यहाँ देखते हैं तो आपने यहाँ सामान को बेचा कितने में है, पाँच में। आप किसी सामान को पाँच रुपये में बेचते हैं जिसमें एक रुपये का लाभ आपको मिला है। आप किसी सामान को पाँच में बेचें और एक रुपये का लाभ मिला है तो आपने मेरे भाई खरीदा कितने में था, तो आपने खरीदा उसको चार रुपये में था। तो दोनों के मायने अलग अलग होते हैं और दोनों का रेशियो अलग अलग होता है। यहाँ पर ये रेशियो फाइव और सिक्स का बनाता है और यहाँ वो रेशियो फोर और फाइव का बनाता है। ये ध्यान रखेंगे आप इस बात को लेके, ठीक है। आप दोनों के रेशियो को सेम नहीं कह सकते हैं। ये हमारा सीपी पर है तो नीचे वाली वैल्यू सीपी होती है और ये हमारा एसपी पर है तो नीचे वाली वैल्यू एसपी होती है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो इस सवाल में हम कैसे लिखेंगे, देखिए बोला गया दो दोस्त हैं, नीरज है और दीपक है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो ये हम नीरज के लिए लिखेंगे और ये हम दीपक के लिए लिखेंगे। ये नीरज का सीपी होगा और ये नीरज का एसपी होगा और दीपक का भी सीपी और एसपी ही लिखेंगे। अब point number one according to the question क्या कहा गया वो देखो यहाँ पे, ठीक है। बोला गया Neeraj calculate his profit percent on SP. Neeraj को जो प्रॉफिट होता है वो सेलिंग प्राइस पर होता है, तो सेलिंग प्राइस पर होता है यानी अगर नीरज का 20 परसेंट हम लिखें तो वो एक बटे पाँच होगा, लेकिन इसको जो प्रॉफिट मिल रहा है वो सेलिंग प्राइस पर मिल रहा है। इसको जो मिल रहा है मेरे भाई वो सेलिंग प्राइस पर मिल रहा है। तो सेलिंग प्राइस पर मिलने का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, तो सेलिंग प्राइस पर मिलने का मतलब ये नीचे वाला क्या है, तो नीचे वाला सेलिंग प्राइस है मेरे भाई। यानी नीरज ने सामान को कितने में बेचा है, तो पाँच में, पाँच में बेचा है और एक का लाभ कमाया है, तो खरीदा कितने में होगा भाई, तो चार में। ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब दीपक की बात करते हैं, दीपक को 20 परसेंट का प्रॉफिट मिला है। 20 परसेंट का मतलब कितना, एक बटे पाँच। लेकिन दीपक भाई ने जो कमाया है ना भाई, वो कमाया है क्रय मूल्य पे यानी कॉस्ट प्राइस पे। तो दीपक भाई के लिए ये जो नीचे वाला होगा वो क्या होगा हमारा, तो सीपी होगा। पाँच हमारा क्या होगा, सीपी होगा। तो पाँच में हमारा सीपी हो गया और पाँच में एक का लाभ कमा लिया तो छः रुपये में बेचा, ठीक है। अभी हमने क्या लिखा है, मात्र रेशियो। क्वेश्चन में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्त यहाँ दिया गया है और वो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, तो वो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये है कि SP of both is same, दोनों का जो विक्रय मूल्य है वो हमारा समान है। तो अगर हम दोनों का सेलिंग प्राइस की बात करें, ये दोनों सेम है, तो यहाँ पाँच और यहाँ छः कैसे, इनको बराबर करना पड़ेगा। तो बराबर करने के लिए इसको हम छः से गुना करेंगे तो ये भी हमारा छः से हो जाएगा, और इसको हम पाँच से गुना करेंगे तो ये भी हमारा पाँच से हो जाएगा। अगर सही मायने में देखो तो ये दोनों दोस्त क्या हो चुके हैं, बराबर, क्योंकि एग्जामिनर नहीं कहा था कि SP of both is same मेरे भाई, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे तो क्या बोलोगे, <clears throat> ज़रा समझो मेरे भाई इस बात को। तो क्वेश्चन में आपको क्या कहा गया, difference between their actual profit is hundred, दोनों का प्रॉफिट का जो अंतर है वो कितना है, हंड्रेड है। अब आप यहाँ देखो, इसने सामान को खरीदा चौबीस रुपए में और बेचा है तीस रुपए में, तो प्रॉफिट इसका कितने का है? तो बोलोगे सर प्रॉफिट हमारा छः का है। इसने खरीदा है पच्चीस में और बेचा है तीस में, तो प्रॉफिट कितने का है, पाँच का है। इनके प्रॉफिट का अंतर दे रखा है, एग्जामिनर ने इनके प्रॉफिट का अंतर दे रखा है, यानी ये जो सौ रुपए है ना, तो ये सौ रुपये मेरे भाई क्या है, तो सौ रुपये इनके प्रॉफिट का अंतर है, यानी सिक्स माइनस फाइव यानी ये वन की वैल्यू है। ये कितने की वैल्यू है, तो वन की वैल्यू है। और इन्होंने पूछा क्या है, फाइंड देयर एसपी, उनका सेलिंग प्राइस का मान कितना है। तो सेलिंग प्राइस हमारा कितना है, तो सेलिंग प्राइस हमारा थर्टी है, यानी इसको थर्टी से गुना करेंगे तो ये हमारा तीन हज़ार आ जाएगा, जो कि हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। कौन सा ऑप्शन होगा, तो option number B for Baahubali. तो जिस तरीके से नीरज को लाभ मिला तो उसके सीपीएसपी का रेशियो लिख दिया हमने, जिस तरीके से दीपक को लाभ मिला तो उसके सीपीएसपी का रेशियो लिख दिया हमने। फिर उसके बाद कहा गया था ये दोनों हमारे बराबर है तो हमने इनको बराबर किया। फिर उसके प्रॉफिट का हमारा डिफरेंस दिया गया था, तो ये जो था ये प्रॉफिट का डिफरेंस था, तो हमें क्या बताना था, सेलिंग प्राइस यहाँ पे। क्लियर है भाई? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं और अगला सवाल को हम देखते हैं। एक और प्यारा सा लल्लू फुल्लू सवाल है मेरे भाई, यहाँ पर ये देखिए एक और क्वेश्चन क्या कहा गया, ए किसी वस्तु के विक्रय मूल्य पर अपने लाभ प्रतिशत का परिकलन करता है और जबकि बी किसी वस्तु के लागत मूल्य पर अपने लाभ प्रतिशत का परिकलन करता है। यदि उनके लाभ के बीच का अंतर पाँच सौ अट्ठासी रुपये है और वे दोनों के लिए वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर है और उन दोनों का अट्ठाईस परसेंट को लाभ प्राप्त होता है, तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या है। मैंने जस्ट पीछे वाले क्वेश्चन को उठा के उसी का फोटोकॉपी कर दिया है। पीछे वाले में डेटा हमारा बीस परसेंट दिया गया था, यहाँ पर डेटा को हमने अट्ठाईस परसेंट कर दिया है। समझ गए, एकदम डिट्टो सेम है। वहाँ दो दोस्त नीरज और दीपक हुआ करते थे और यहाँ पर मेरे भाई दो लोग हैं ए और बी करके। वहाँ पर कोई एक परसेंट को प्रॉफिट परसेंट एसपी पे मिलता था और एक को सीपी पे, यहाँ पर भी एक को प्रॉफिट परसेंट एनएसपी और एक को मेरे भाई मिल रहा है सीपी पे। वहाँ भी दोनों का सेलिंग प्राइस सेम था, यहाँ भी दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। वहाँ पर दोनों के प्रॉफिट का डिफरेंस सौ रुपये था, यहाँ दोनों के प्रॉफिट का डिफरेंस पाँच सौ अठासी रुपये है। तो उम्मीद करते हैं कि ये वाला सवाल आप लोग लगा लेंगे बढ़िया तरीके से मेरे भाई, ठीक है। उम्मीद करते हैं मेरे भाई कि यहाँ पर ये वाला सवाल आप लोग लगा लेंगे। तो एक क्वेश्चन आप लोगों को दे रहे हैं ट्राई करने को, अगर आपसे नहीं बनेगा तो डेफिनेटली मुझे अगले क्लास में बताइएगा, मैं आप लोगों को मेरे भाई बता दूंगा।
ठीक है, क्लास के बाद।
आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। वो देखिए, एक सेंटर टेबल को तेरह हजार चार सौ चालीस रुपये में बेचने में अर्जित लाभ प्रतिशत उसी सेंटर टेबल को दस हजार पाँच सौ साठ रुपये में बेचने से, ठीक है, रुपये में बेचने से प्राप्त हानि प्रतिशत के बराबर है। बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए वस्तु को किस कीमत पर बेचा जाना चाहिए? ये भी एक बड़ा प्यारा सवाल है, बहुत छोटू मोटू क्वेश्चन है, ठीक है। The profit percent earned by selling an article for rupees thirteen thousand four hundred forty is equal to the loss percent made by selling the article for same at इतना। At what price do the article be sold to make twenty percent profit.
अक्सर आप लोग अभी मॉक टेस्ट देंगे, तो जब मॉक टेस्ट देंगे ना तो उसमें आप लोगों को ऐसा सवाल मिलेगा कि किसी वस्तु को फलाने रुपए में बेचने पर हुआ लाभ प्रतिशत किसी वस्तु को फलाने रुपए में बेचने पर हानि परसेंट के बराबर है, ठीक है। तो वैसे केस को आप कैसे टैकल करोगे? इसमें एक जो लाइन होता है वो मतलब हमेशा आता है आपके मॉक टेस्ट में, क्वेश्चन ऐसा फिक्स रहेगा, ये वाला लाइन प्रॉफिट परसेंट, ठीक है, is equal to loss percent. Profit का जो परसेंट है वो मेरे भाई बराबर है, और किसके बराबर है, तो बराबर है हमारे लॉस परसेंट के। अब यहाँ पर समझो, मैंने कहा कि हमारा जब प्रॉफिट परसेंट अगर मान लीजिए बराबर हो जाएगा लॉस परसेंट के, तो इसका मतलब मेरे भाई क्या है, तो यहाँ पर थोड़ा सा पॉइंट को समझिए। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, तो बोलेंगे sir profit upon CP into कितना हो जाएगा, इंटू हंड्रेड, ठीक है। और लॉस परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, तो लॉस परसेंट का formula loss upon CP into hundred. अगर आप देखोगे तो दोनों आर्टिकल पे अगर सीपी सेम है तो सीपी सीपी कट जाता है, हंड्रेड हंड्रेड कट जाता है, और फिर हमारा प्रॉफिट बराबर हो जाता है किसके, लॉस के। यानी जब भी सवाल में आपसे ये कहा जाए कि प्रॉफिट परसेंट जो है वो लॉस परसेंट के बराबर है, इसका मतलब जितने रुपए का लाभ आपने कमाया है उतने रुपए का ही आपको क्या हुआ है, तो उतने रुपए का ही नुकसान हुआ है। ये समझिए इस बात को लेकर, ठीक है। तो अगर हम यहाँ बात करते हैं मेरे भाई, तो देखिए यानी हम क्या कह रहे हैं, तो प्रॉफिट परसेंट इज इक्वल, देखो profit percent earn by selling an article for इतना is equal to earn by selling the article for इतना, ठीक है। तो ये एक बटरफ्लाई कंसेप्ट है। बटरफ्लाई कंसेप्ट का मतलब क्या होता है आप समझो, कोई वस्तु है जिसकी कीमत मेरे पास है कुछ, तो उसका सीपी हमने मान लिया। यदि इस वस्तु को मेरे भाई हम कितने में बेचते हैं, तो यदि इस वस्तु को हम तेरह हज़ार चार सौ चालीस रुपये में बेचते हैं, और यदि हम इसी वस्तु को मेरे भाई कितने में बेचें, तो दस हज़ार पाँच सौ साठ में बेचें। तो जब हम इसको ज़्यादा में बेचते हैं तो मुझे प्रॉफिट होता है, और जब हम इसे कम में बेचते हैं तो मुझे नुकसान होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है कि बताओ at what price should the article be sold to make twenty percent profit. तो आप मुझे यहाँ ये बता दीजिए कि यदि मैं उस वस्तु को बीस परसेंट के फ़ायदे में बेचूंगा तो मुझे कितने का, मतलब कितने में मैं उसे बेच पाऊंगा। अब यहाँ पर समझो इस बात को लेके, मुझे सेलिंग प्राइस निकालना है, बट वो सेलिंग प्राइस तो हम तब निकालेंगे ना जब हमें कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य पता होगा। तो बटरफ्लाई कंसेप्ट मैं इसे क्यों कहता हूँ, क्योंकि बीच में एक वैल्यू होती है और यहाँ पर मेरे भाई ऐसा एक तरीके से दिया जाएगा और यहाँ पर एक ऐसा दिया जाएगा। जैसे इस पे जो क्वेश्चन बनता है वो क्या बनता है, वो सवाल देखो। कहा जाता है मेरे भाई कि तुम्हारे पास कोई वस्तु है, उसकी एक सीपी है, यदि आप इस वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचते हो तो हुआ प्रॉफिट मेरे भाई, और यदि आप इस वस्तु को मेरे भाई ढाई सौ में या तीन सौ, मान लीजिए दो सौ में बेचते हो तो ये लॉस। तो क्वेश्चन में कहा जाता है कि यहाँ वाला जो प्रॉफिट है यहाँ के लॉस के दोगुना है, तो बताओ पहला सवाल सीपी कितना है। मैं एकदम छोटू क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है। इसको बटरफ्लाई कंसेप्ट भी बोलते हैं कि यहाँ का प्रॉफिट यहाँ के लॉस के दोगुना है। तो मान लीजिए कि अगर लॉस हमारा एक रुपए का है तो यहाँ प्रॉफिट कितने का है, दो रुपए का है।
प्रॉफिट मेरे भाई कितने का है, दो रुपए का है। तो इन दोनों का जो हमारा डिफरेंस होगा ना वो इस रेशियो में बटेगा। इन दोनों का डिफरेंस हमारा कितना है, तो इन दोनों का डिफरेंस हमारा तीन सौ है। और ये तीन सौ हमारा कितने में बटेगा, तो तीन सौ मेरे भाई दो और एक यहाँ पर तीन यूनिट में बटेगा, ठीक है। कितने में बटेगा, तो तीन यूनिट में बटेगा। तो तीन यूनिट का मान हमारा तीन सौ है, तो एक यूनिट का मान हमारा कितना हो जाएगा, एक यूनिट का मान हमारा सौ हो जाएगा। एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, सौ रुपये। तो अगर मुझे यहाँ पर सीपी निकालना है तो मैं सीपी को दो तरीके से निकाल सकता हूँ, या तो इसमें एक यूनिट जोड़ दूंगा तो आ जाएगा, या इसमें से दो यूनिट घटा दूंगा तो आ जाएगा। तो सीपी का मतलब क्या हो गया, तो जैसे दो सौ है उसमें मुझे एक यूनिट का मान जोड़ना है, एक यूनिट का मान सौ रुपये, तो दो सौ में सौ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ। या फिर दोस्त यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं कि हमने पाँच सौ में से कितना घटा दिया, पाँच सौ में से दो यूनिट, एक यूनिट का मान सौ तो दो यूनिट का मान हमारा दो सौ, तो हमारा निकल के आ जाएगा तीन सौ। तो मैंने क्या कहा मेरे भाई, ये हमारा एक बटरफ्लाई कंसेप्ट हो गया, ठीक है, कि तुम किसी वस्तु को इतने में बेचते हो तो हुआ लाभ तुम्हारे इतने में बेचे गए हानि का डबल है, ऐसा स्टेटमेंट मेरे भाई दिया जाता है। तो इसी तरीके से हम निकालते हैं, इनका रेशियो लेते हैं और इसके गैप को इस रेशियो में बांट देते हैं, तो वहां से यूनिट और वैल्यू का एक रिलेशन मिल जाता है और उसके बाद हम यहाँ पर सीपी निकाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे भाई जो है वो उसी तरीके से हम इसको बनाएंगे। और देखिए यहाँ पे, यहाँ पर बोला गया कि प्रॉफिट का परसेंट बराबर है लॉस के परसेंट के। तो प्रॉफिट का परसेंट अगर मेरे भाई लॉस परसेंट के बराबर होता है तो परसेंट से परसेंट आपका कट गया मान लीजिए, तो प्रॉफिट आपका किसके बराबर, लॉस के बराबर। यानी जितने रुपए का प्रॉफिट है उतने रुपए का लॉस है। यानी मेरे भाई ये वन रेशियो किस में बटा है, तो वन रेशियो वन में बटा है। अब इस बटरफ्लाई कंसेप्ट में एक स्पेशल पॉइंट आता है और वो पॉइंट क्या है, यदि जितने रुपए का प्रॉफिट है उतने ही रुपए का मेरे भाई लॉस हो गया तो सीपी को निकालने के लिए इन दोनों को जोड़ के आधा कर दीजिए, ठीक है। स्पेशल पॉइंट मेरे भाई कि जब आपका प्रॉफिट जो है मेरे भाई लॉस के बराबर हो गया ना, तो आपको मेरे भाई सीपी निकालना है, तो ये दोनों को जोड़ के आधा कर दो, दोनों को जोड़ के मेरे भाई क्या कर दो, आधा कर दो। ये तो मैं विद इन सेकेंड्स कर लेता शुरू में, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने ये पूरी कहानी बताई है, फिर मैंने आपको ये पूरा एक एग्जाम्पल देके क्लियर अप किया ताकि आपके माइंड में बैठे। एक होता है सवाल सॉल्व करना, वो मेरे लिए बाएं हाथ का खेल है, लेकिन फिर वो आपको समझ में नहीं आया तो क्या फ़ायदा इस बैच लेने का फिर, ठीक है। तो इसीलिए समझिए यहाँ पे वस्तु को लेके ये सारा का सारा मामला एक ही वस्तु के कॉस्ट प्राइस पर घूम रहा होता है। एक ही वस्तु की बात की गई है तो कॉस्ट प्राइस भी एक ही होगा। एक बच्चे ने पूछा दोनों का अलग अलग सीपी होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा, दोनों का सीपी एक ही होगा। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा, दोनों को जोड़कर आधा कर दो, तेरह हजार और दस हजार, तेईस हजार हो गया, और तेईस हजार और मेरे भाई एक हमारा हो गया चौबीस हजार। तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, सीपी का मतलब क्या हो गया मेरे भाई, दोनों को जोड़कर उसका आधा, यानी ये हो जाएगा हमारा बारह हजार। कैसे करोगे ये बारह हजार और कैसे ला सकते हो, तो अभी जो मैंने आपको समझाया आप उसके माध्यम पर भी लेकर आ सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको क्या कहा कि इन दो लोगों का जो भी गैप आ रहा है, इन दो लोगों का जो भी गैप आ रहा है उसको दो भाग में बांट दो, तो दो भाग में बांट दोगे तो एक भाग का मान निकल जाएगा, या तो उसमें उतना जोड़ देना तो ये आ जाएगा, या उसमें से उतना घटा देना तो आ जाएगा।
बट शॉर्ट ट्रिक याद कर लो कि जब तुम्हारा प्रॉफिट और लॉस बराबर होते हैं तो सीधा सीपी निकालने के लिए दोनों को जोड़ के आधा कर देते हैं। अब क्वेश्चन में क्या कहा गया कि यदि आप उस वस्तु को 20 परसेंट के लाभ पर बेचेंगे तो कितने में बेचेंगे, यानी आपको सेलिंग प्राइस निकालना है। तो सेलिंग प्राइस निकालना है तो मेरे भाई बारह हज़ार में मैंने कोई आर्टिकल खरीदा है, खरीदा है इसका मतलब ये कितने का मान है, तो सौ परसेंट का मान है, और मुझे इसको बीस परसेंट के लाभ में बेचना है तो सौ परसेंट के सामान में बीस परसेंट का लाभ, यानी हम कितने में बेचेंगे, तो हम इसे एक सौ बीस परसेंट में बेचेंगे। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो खत्म, बारह इंटू बारह one forty four double zero, ये हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर है। आइए चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल हमारा सी एच एस एल का 2023 में पूछा गया बड़ा प्यारा सा सवाल है। विजय चौदह रुपये प्रति दर्जन की दर से केले बेचता है और चालीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। बाद में केले का क्रय मूल्य तीस प्रतिशत बढ़ जाता है। यदि विक्रय मूल्य समान रखा जाता तो उसका नया लाभ प्रतिशत क्या होता। कुछ ऐसे सवाल भी आपके पेपर में पूछे जाते हैं, थोड़े से टैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं ये कि Vijay sell banana at a rate of fourteen per dozen and earn a profit of forty percent. The cost price of the banana increases by thirty percent. If the selling price remain the same what will be the new profit percentage. चलिए आइए मेरे भाई, तो यहाँ पर देखते हैं Vijay sell banana at a rate of fourteen per dozen, यानी विजय जी किसी सामान को कितने में बेच रहे हैं, तो चौदह रुपये प्रति दर्जन में बेच रहे हैं। उसके बाद उनको चालीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, यानी ये बेचने का दाम है तो यानी सेलिंग प्राइस है, यानी कितने का मान है, तो एक सौ चालीस का मान है, ठीक है। <clears throat> और मेरे भाई कॉस्ट प्राइस का पता करना है तो क्या करेंगे, तो कॉस्ट प्राइस का पता करना है तो सौ से गुना करेंगे। होता है ना कि सर ये जो भी दिया गया वो सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस का मतलब कितने का मान है, तो बोलोगे एक सौ चालीस परसेंट का मान है। हमें पता करना है कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस के लिए हम किससे गुना करेंगे, तो सौ से गुना करेंगे। अब कहा गया कि यदि आपने कॉस्ट प्राइस को तीस परसेंट से बढ़ा दिया है, कितना बढ़ा दिया तीस परसेंट से, यानी मेरे भाई यहाँ पर यदि ये कॉस्ट प्राइस अपने आप में सौ परसेंट है तो आपने इसको तीस परसेंट बढ़ा के कितना बना दिया, एक सौ तीस परसेंट बढ़ा दिया। ये आपका नया कॉस्ट प्राइस हो गया कि आज जो भी कीमत है ना आपके पास वो सारा का सारा सौ परसेंट है, तो एक सौ तीस परसेंट निकालो तो क्या निकल के आ जाएगा, नया कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगा। और कहा गया the selling price remain the same, यानी पहले आप जितने में बेचते थे आप आज भी उतने में ही बेचते हो, यानी पहले की सेलिंग प्राइस चौदह थी तो आज की सेलिंग प्राइस मेरे भाई चौदह है, यानी ये आपका सीपी हो चुका है और ये आपका मेरे भाई एसपी हो चुका है। तो क्वेश्चन में आपको कहा गया what is the new profit percent, नया आपको लाभ कितने का होगा। अब ये सवाल सिर्फ और सिर्फ आपको परेशान करने के लिए था, कैलकुलेशन के नाम पर इसमें मेरे भाई कुछ भी नहीं था, ठीक है।
कुछ भी नहीं था, आप यहाँ पर इस बात को समझिए। तो जो दिया गया था वो सेलिंग प्राइस था, तो सौ से गुना कर दिया, कॉस्ट प्राइस आ गया। और इस कॉस्ट प्राइस को मेरे भाई तीस परसेंट बढ़ा दिया तो नया कॉस्ट प्राइस आ गया। ये नया कॉस्ट प्राइस है और ये सेलिंग प्राइस है, तो परसेंटेज प्रॉफिट बता दो। चौदह से दोस्त हमारा चौदह खत्म है, सौ से हमारा सौ खत्म है, जीरो से हमारा जीरो खत्म है। ये फोर्टीन वहाँ चला जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, तेरह अनुपात चौदह। यानी कोई व्यक्ति तेरह रुपये के सामान को चौदह रुपये में बेच रहा है तो उसको प्रॉफिट हमारा कितने का होगा। तो आप बोलोगे सर देखिए परसेंटेज प्रॉफिट बराबर परसेंटेज क्या हो जाएगा प्रॉफिट, और ये कितने का होगा, तो बोलोगे सर एक रुपये का प्रॉफिट कितने के ऊपर, तेरह के ऊपर इंटू कितना हो जाएगा सर सौ परसेंट। ठीक है, सौ बटे तेरह कितना होता है, तेरह सत्ते इक्यानवे हो गया मेरे भाई, फिर तेरह सत्ते इक्यानवे, लगभग सेवन पॉइंट सेवन परसेंट के करीब में ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है ये बात, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है? ये आप देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस के बारे में क्या कहा गया है जरा देखो मेरे भाई। कहा गया वस्तु ए और बी का क्रय मूल्य समान है। आ, यहाँ पर ए को 40 परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है और बी को ए के विक्रय मूल्य से चौंसठ रुपए कम में बेचा जाता है। पूरे लेन देन में 20 परसेंट का लाभ होता है, तो बी का विक्रय मूल्य हमारा क्या है। मेरे पास दो आर्टिकल हैं, एक आर्टिकल ए है और एक आर्टिकल बी है। यहाँ पर हम दोनों का कॉस्ट प्राइस लिखेंगे, यहाँ पर दोनों का हम सेलिंग प्राइस लिखेंगे। The cost price of article A and B are same, दोनों का हमारा कॉस्ट प्राइस सेम है। हम अपने तरफ से मान लेते हैं कि इसका सीपी हमारा हंड्रेड एक्स है और इसका भी सीपी हमारा हंड्रेड एक्स है मेरे भाई। नेक्स्ट यहाँ पर कहा गया क्वेश्चन में if A is sold at a profit of forty percent, अगर हम ए को यहाँ फोर्टी परसेंट के प्रॉफिट में बेचते हैं and B sold at sixty four less than the selling price of A, यानी फोर्टी परसेंट के प्रॉफिट में बेचना, तो इस पर फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट यानी सौ में चालीस जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड फोर्टी एक्स हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर कहा गया and B sold at sixty four rupees less than the selling price of A, इसके सेलिंग प्राइस से सिक्सटी फोर इसकी कम कीमत है, यानी कितनी है तो one forty x minus sixty four हमारा हो जाएगा। ठीक है, अब कहा गया if there is a profit of twenty percent in the entire transaction, पूरे के पूरे ट्रांजेक्शन में बीस परसेंट का हमारा प्रॉफिट है। ठीक है, पूरे के पूरे ट्रांजैक्शन में हमारा बीस परसेंट का प्रॉफिट है, तो बोला गया then the selling price of B is. मुझे ऐसा लगता है कि इस सवाल को एक तो ये मेथड हम आपको बता देते हैं और बाकी मेरे भाई इसका हम सेकंड मेथड भी आपको बता देंगे। ये हमारा बेसिक मेथड है कि सेकंड मेथड में आपको बता देंगे जो आपका मेंस वाला अप्रोच होना चाहिए कि भाई दो आर्टिकल को हमने समान दाम पे खरीदा है, एक को हमने चालीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा है, अगले को हमने इससे भी चौंसठ रुपये कम में बेचा है। टोटल पर जो मुझे प्रॉफिट मिला है वो मेरा कितना मिला है, तो वो मेरा बीस परसेंट का मिला है। यानी इन दोनों का सेलिंग प्राइस का जो कॉस्ट होगा, पहले का सेलिंग प्राइस वन फोर्टी और दूसरे का मेरे भाई one forty x minus sixty four, ये जो दोनों का सेलिंग प्राइस होगा ना, ये बराबर होगा सौ जमा सौ यानी दो सौ, और ये दो सौ का कितना परसेंट मेरे भाई, तो दो सौ का एक सौ बीस परसेंट। दो सौ का मेरे भाई कितना, तो एक सौ बीस परसेंट, क्योंकि टोटल पर हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो टोटल सेलिंग प्राइस बराबर टोटल सेलिंग प्राइस हमने यहाँ पर बराबर कर दिया है। समझ गए मेरी भावनाओं को यहाँ पे आप। 140 140 हमारा कितना हो गया, तो 280 हो गया, और ये हमारा माइनस चौंसठ हो गया भाई। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो बारह दूना चौबीस यानी ये हमारा 240 हो गया। 280 में से 240 एक्स हमने घटा दिया, तो लगभग आप ऐसे मान के चलिए कि 40 एक्स की वैल्यू हमारी आ गई है किसके करीब में, तो चौंसठ के करीब में। क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर क्या कहा है, सेलिंग प्राइस ऑफ बी, तो बी का हमारा सेलिंग प्राइस हमारा कितना है, तो बी की अगर हम बात करते हैं भाई, तो फिलहाल अगर आप चार से काटोगे तो चार से आपका काटोगे तो दस बार में, और चार से काटोगे तो आप सोलह बार में। तो इसीलिए हमारा सेलिंग प्राइस ऑफ बी जो होगा वो हमारा कितना होगा, देखो दस एक्स का मान हमारा सोलह है, दस एक्स का मान हमारा कितना है, सोलह है, तो ये मेरे भाई दस का चौदह गुना है, ये दस का चौदह गुना है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, सोलह का चौदह गुना में से मेरे भाई चौंसठ हमें घटा देना है। सोलह के चौदह गुना में से कितना घटा देना है, तो सोलह के चौदह गुना में से हमारा चौंसठ जो है वो हमें घटा देना है। सोलह चौके चौंसठ, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा दो सौ चौबीस में से चौंसठ हम घटा देते हैं, कुल मिलाकर मेरे भाई यहाँ पर एक सौ साठ हो जाएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसको हमने किससे किया, तो इसको हमने बेसिक से किया कि हमने इसको सौ माना, इसको सौ माना, यहाँ पर चालीस परसेंट का प्रॉफिट है तो ये लिखा, इससे चौंसठ रुपये ये कम थे तो हमने ये लिखा, टोटल पर हमें बीस परसेंट का फायदा है, यानी दोनों सेलिंग प्राइस को जोड़ने पे इसकी एक सौ बीस परसेंट के बराबर, और ये वैल्यू हमने निकाली है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इस सवाल को हम और शॉर्ट में कैसे कर सकते थे, थोड़ा टैक्टिकल वे में कैसे कर सकते थे, तो वही बात है, हम यहाँ पर क्या लगा सकते हैं, तो हम यहाँ पर एलिगेशन का मेरे भाई कंसेप्ट हम लगा सकते हैं। एलिगेशन के कंसेप्ट को बखूबी तरीके से हम लगा सकते हैं और उससे हम बना सकते हैं। ये बताइए, पहले आर्टिकल पर प्रॉफिट हमारा कितने का है, तो चालीस परसेंट का। दूसरे आर्टिकल पर हमारा कितना है मेरे भाई, तो यहाँ पर जो है के परसेंट का है, और टोटल पर जो हमारा प्रॉफिट है वो हमारा कितना है, तो बोलेंगे सर बीस परसेंट का है। यहाँ पर अगर हम रेशियो देखेंगे मेरे भाई तो ये वन रेशियो वन है, ठीक है। जैसा मैंने आपको कहा था कि प्रॉफिट या लॉस परसेंटेज में अगर आप एलिगेशन लगाते हैं तो नीचे आपको सीपी का रेशियो मिलता है। तो आपसे कहा गया यहाँ पर कि एक आर्टिकल को 40 के परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा है, एक को मान लीजिए के पर बेचा है, टोटल को आपने 20 में बेचा है, तो यहाँ पर मेरे भाई जो है यहाँ पे दोनों का सीपी हमारा क्या आया है, तो दोनों का हमारा सीपी सेम आया है।
कोई परेशानी की बात है, कोई दिक्कत की बात है। अब अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो 40 में से 20 घटा दीजिए तो कितना आएगा, 20 आएगा। तो यहाँ पर एक की वैल्यू हमारी 20 है, तो यहाँ भी मेरे भाई वैल्यू कितनी होगी, 20 होगी। 20 में 20 जोड़ने पे 40 आए तो 20 में 20 घटा देंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, 0%। यानी दूसरे वाले को ना हमने प्रॉफिट में बेचा है ना हमने लॉस में बेचा है, एकदम जो है नील बटे सन्नाटे के बराबर हमने उसको बेच रखा है। ये हमें बताने की भी आवश्यकता थी, हालाँकि आपको यहीं से समझ जाना था कि एक को हमने 40 पे बेचा और दोनों को मिला के मेरे भाई 20 निकल के आया है, यानी अगले पर हमारा कोई भी वैल्यू नहीं है। आप समझो यहाँ पे एक पे 40 का फ़ायदा है, दूसरे पर 0 का फ़ायदा है, तभी तो डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो हमारा 20 आएगा, यानी दूसरे को ना हमने प्रॉफिट में बेचा है ना हमने लॉस में बेचा है, उस पर हमें कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ है। 40 माइनस बीस तो 20 आया, एक का मान 20 तो इसका भी मान 20, 20 में 20 जोड़ने पे 40, 20 माइनस 20 यानी खत्म। अगले आर्टिकल को ना हमने प्रॉफिट में बेचा है ना हमने लॉस में बेचा है। समझिए इस बात को लेके यहाँ पे, ठीक है, समझिए इस बात को लेकर यहाँ पे कि नेक्स्ट आर्टिकल जो है, अगला आर्टिकल जो है वो हमारा कितना है, तो अगला आर्टिकल को ना हमने यहाँ पर जो है प्रॉफिट में बेचा है ना हमने लॉस में बेचा है, यानी ये आर्टिकल को एज इट इज इसके क्रय मूल्य पर बेचा गया है। ये आर्टिकल को एज इट इज मेरे भाई इसके क्रय मूल्य पर बेचा गया है। अब देखिए रिलेशन आप किस तरीके से यहाँ पर निकालेंगे, अगले पॉइंट को समझिए। आपको मेरे भाई क्वेश्चन में कहा गया कि ए को 40% के लाभ पर बेचा जाता है और बी को ए के विक्रय मूल्य से इतने रुपए कम में बेचा जाता है, ठीक है, यानी इसको 40% प्रॉफिट में बेचा गया तो इसको इससे 40% कम में बेचा जाएगा मेरे भाई। यानी अगर हम बात करेंगे तो ये जो हमारा 64 है ये मेरे भाई 40% की वैल्यू है और हमें कितने का मान निकालना है, हमें 100% का मान निकालना है। यही हमारा क्या हो जाएगा, तो यही हमारा सेलिंग प्राइस ऑफ बी हो जाएगा। जीरो से जीरो खत्म, चार से मेरे भाई कितनी बार में, 16 बार में 160 हमारा आंसर आ जाएगा, बात खत्म। तो इस सवाल को बिना कलम उठाए भी आप बना सकते थे, इतना कुछ आपको करने की आवश्यकता भी नहीं थी। अगर आपके जगह परीक्षा में हम पेपर दे रहे होते तो हम सिर्फ इतना करते हैं कि एक पर 40 का लाभ है, दूसरे पर पता नहीं और टोटल पर 20 का लाभ है, यानी दूसरे पर 0% का प्रॉफिट हुआ है, यानी दूसरे आर्टिकल को उसके कॉस्ट प्राइस पर बेचा गया है। तो एक आर्टिकल को मेरे भाई यहाँ पर देखिए, एक आर्टिकल को क्या है, एक आर्टिकल को 40% के प्रॉफिट पे और दूसरे आर्टिकल को माई बेरे कितने से, तो एकदम 0% के प्रॉफिट में, यानी कितने की कमी है, कितने की कमी है तो 40 की, तो ये हमारा कितने का मान है तो 40 का। दूसरे आर्टिकल का जो सेलिंग प्राइस है वही उसका कॉस्ट प्राइस है, यानी हमें 100% का मान बताना है, आंसर हमने बताया 160 निकल के आ गया, ठीक है। तो अभी जैसा कि मैंने आपसे कहा था प्रॉफिट लॉस में कुल मिलाकर तीन टाइप होते हैं।
और यहाँ पर ये जो तीन टाइप है, ये हमारा तीन टाइप क्या था, तो टाइप नंबर वन था हमारा सेम कॉस्ट प्राइस। अभी तक के जितने भी सवाल आपने देखे हैं वो सभी में आपने एक चीज़ बड़ा कॉमन देखा होगा कि आप चाहे एक वस्तु खरीद रहे हैं, दो खरीद रहे हैं या दो हज़ार खरीद रहे हैं, सबका कॉस्ट प्राइस मेरे भाई क्या था, तो सेम था, और उसके ऊपर टोटल प्रॉफिट या लॉस आपने कैलकुलेट किया। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे नेक्स्ट वाला टाइप जो कि होगा हमारा सेम एसपी, यानी अब आप अलग अलग वस्तुओं को खरीदेंगे, उनको एक दाम पर खरीदेंगे ये बात तय नहीं है, लेकिन आप उनको एक दाम पर बेचेंगे ये बात तय ज़रूर होगा। आप एक मोबाइल भी खरीदेंगे, एक बाइक भी खरीदेंगे, आप दोनों चीज़ें आप खरीदेंगे। आपने कितने रेट में खरीदा ये बात पूरी दुनिया में किसी को नहीं पता है, लेकिन आप बेचोगे तो सेम रेट पे ये बात पूरी दुनिया को पता होगा। तो वो हमारा टाइप आ जाता है नेक्स्ट हमारा type number two same SP. Same SP का हम आपको एक एग्जाम्पल देते हैं और हम आपको समझाते हैं कि यहाँ पर मैंने जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन बोला कि भाई मेरे पास दो आर्टिकल है, मान लीजिए कि मेरे पास एक मोबाइल है और यहाँ मोबाइल फ़ोन को जो है मैंने बेचा है ट्वेंटी परसेंट के किस पे, तो ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे। उसके बाद मेरे पास मान लीजिए कि एक गन है और ये गन को हमने बेचा है तीस परसेंट के मेरे भाई प्रॉफिट पे। इस तरीके से कि selling price of mobile phone जो है आपका बराबर है मेरे भाई सेलिंग प्राइस ऑफ गन के। तो यहाँ पर हमारा टोटल कुल मिलाकर तीन चीज़ पूछा जाता है। सवाल नंबर एक मेरे भाई पूछा जाता है कि कॉस्ट प्राइस ऑफ मोबाइल और कॉस्ट प्राइस ऑफ गन, यहाँ पर ये रेशियो बता दीजिए कितना होगा। और सवाल नंबर दो ये पूछा जाता है कि इस तरीके से बताओ ओवरऑल तुम्हें जो प्रॉफिट है या जो तुम्हारा लॉस है मेरे भाई वो कितना होगा, कुल मिलाकर तुम्हारा लाभ या तुम्हारा हानि मेरे भाई कितना होगा, यहाँ पर ये बता दीजिए। तो मैंने कहा ना ये दो तरह के सवाल हमसे पूछे जाते हैं सेम एसपी में। दो आर्टिकल दे दिया जाएगा, एक को फलाने के लाभ पे, दूसरे को फलाने के लाभ पे, दोनों का सेलिंग प्राइस हमारा सेम कर दिया गया है। और सवाल नंबर एक सीपी का रेशियो, सवाल नंबर दो टोटल प्रॉफिट या लॉस का मेरे भाई। तो ऐसे सवालों को हम कैसे करते हैं तो देखिए समझिए इस बात को लेकर। यहाँ पर क्या होगा, मोबाइल को 20% के प्रॉफिट पर बेचा, यानी अगर मोबाइल फ़ोन अपने आप में 100% है तो उसका 20% प्रॉफिट यानी कितना हो जाएगा, ये अपने आप में अपने 120 में बिकेगा। तो ये मोबाइल फ़ोन का क्या निकल कर आ गया, तो मोबाइल फ़ोन का सेलिंग प्राइस निकल के आ गया कि अगर मोबाइल फ़ोन का कॉस्ट प्राइस 100 है तो सेलिंग प्राइस 120 होगा। उसके बाद अगर हम गन की बात करते हैं तो गन को 30% के प्रॉफिट पे, यानी अगर आज गन मेरे भाई अपने आप में 100 है तो इसमें 30 का फायदा यानी ये कितने बिकेगा, तो अपने आप के 130 में बिकेगा मेरे भाई। ठीक है, 100 से हमारा 100 खत्म हो जाएगा, 0 से हमारा 0 खत्म हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो मोबाइल बट्टे में जो गन है वो हमारा बराबर हो जाएगा तेरह बट्टे में पंद्रह के, तेरह बट्टे में बारह के। यानी पहले सवाल का जवाब आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिल चुका है और वो क्या है, सीपी ऑफ मोबाइल और सीपी ऑफ गन। तो सीपी ऑफ मोबाइल और सीपी ऑफ गन यानी इनका रेशियो कितने का हो जाएगा, तेरह रुपये और बारह रुपये, यानी क्रय मूल्य का अंतर मेरे भाई कितना हो जाएगा, तेरह और बारह। तो पहला क्वेश्चन जो एग्जामिनर इसके ऊपर सेट करता है वो ये करता है कि आपने दो आर्टिकल को बेचा है, दोनों को समान दाम पे बेचा है, यदि दोनों का कॉस्ट प्राइस इतना है, एक का हमारा कितना होगा ये बता दीजिए। ये हमारा पहला सवाल। और दूसरा सवाल मेरे भाई यहाँ पर क्या होता है, ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस। ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस मेरे भाई, इसके लिए आप दो तरीके से जा सकते हैं। एक तो यहाँ आने के बाद आप इसका बेसिक लगा लीजिए मेरे भाई, और नहीं तो दूसरा जो है आप डायरेक्ट यहाँ पर फॉर्मूले का प्रयोग कर सकते हैं। अब आप मेरे भाई यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला बताइए, जिनको पता है, जिनको हमने पढ़ाया है यूट्यूब से लेकर दुनिया जहान में, तो वो डायरेक्ट फॉर्मूला बताएंगे कि जब हमारा सेलिंग प्राइस सेम होता है, जब हमारा सेलिंग प्राइस सेम होता है और दो अलग-अलग आर्टिकल पर हमें अलग-अलग परसेंटेज प्रॉफिट या लॉस मिले तो हम किस तरीके से निकालते हैं। ठीक है, ये देख लीजिए मेरे भाई, ये आपका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। तो 100 इंटू एक्स प्लस वाई और प्लस हमारा टू एक्स वाई, फिर इसका एक स्पेशल केस भी हम आपको पढ़ा देंगे जो कि आपको ध्यान रखना है कि सर 100 into X plus Y plus two X Y divided by दो सौ प्लस एक्स प्लस वाई, ये भी आपको मेरे भाई ध्यान रखना है यहाँ पे। तो इसको ज़रा यहाँ पर देखो तो आप क्या बोलोगे, बोलोगे सर ये हमारा 100 हो गया, ठीक है, x की वैल्यू 20% प्रॉफिट है तो x के जगह पे हम कितना लेंगे, तो 20 लेंगे, और y के जगह पे हम यहाँ कितना लेंगे सर, तो y के जगह पे हम यहाँ 30 लेंगे, प्लस हमारा 2 इंटू एक्स यानी 20 इंटू हमारा कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, 200 जमा x जमा y, यानी बोलेंगे सर 200 और जमा हमारा हो गया 20 और जमा हो जाएगा हमारा 30। ये डायरेक्ट आप निकाल पाओगे, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा यहाँ पे, ठीक है। 100 into X plus Y plus two X Y divided by कितना हो जाएगा, 200 प्लस एक्स प्लस वाई मेरे भाई, ठीक है। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात। अब इसमें एक छोटा सा कंडीशन हम आप लोगों के लिए प्रूफ कर देंगे, उससे भी आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। तो अगर आप देखेंगे तो 30 और 20 हमारा कितना हो गया, 30 और 20 50, 50 को आप इसके साथ गुना करो तो बोलोगे सर ये 5000 है और प्रॉफिट ही है ना दोस्त, बिल्कुल ठीक है। तीन इंटू दो छः, छः इंटू दो बारह, तो ये हमारा हो जाएगा 1200 भाई, और यहाँ पर हो जाएगा 250, कुल मिलाकर ये कितना हो जाएगा हमारा 250 के करीब में। तो यहाँ पर 5000 और ये हमारा टोटल हो जाएगा 6200, और ये 6200 को हमें डिवाइड करना है किसके साथ, तो 250 के साथ। 0 से 0 खत्म, 25 का मेरे भाई कितना हो जाएगा, तो 25 का आपका दोगुना 50 हो जाएगा, ठीक है। 25 का लगभग दोगुना 50, 120 बार में है तो 25 के 100 हो जाएगा, और यहाँ 24.8% के करीब में कुल मिलाकर हमारा आंसर आएगा भाई। 24.8% जो है वो हमारा आंसर आएगा। तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना है, हालांकि छोटे मोटे डेटा दिए जाते हैं, ऐसे डेटा दिया जाता है जो इंटीजर होता है, जैसे 20% के जगह 12% दे देगा, 30% के जगह पे 3% दे देगा, प्रॉफिट भी दे सकता है, लॉस भी दे सकता है। तो ये फॉर्मूला याद रखना है, 100 into X plus Y plus two X Y divided by दो सौ प्लस एक्स प्लस वाई।
अब यहाँ पर एक छोटी सी बात हम आपको बताते हैं, और वो मेरे भाई क्या है, तो यहाँ पर जैसे नोट में आप लोगों को दो बातें लिखना है। नोट में यहाँ पर नोट नंबर ए हमारा हो गया कि व्हेन हमारा क्या होगा, तो व्हेन हमारा एसपी सेम होता है, जब हमारा एसपी, अभी नोट नंबर ए नहीं, जब हमारा क्या होगा, जब हमारा एसपी सेम होगा, जब हमारा एसपी सेम होगा उस केस में यहाँ पर जो है प्रॉफिट या लॉस परसेंट का फॉर्मूला हमारा क्या हो जाएगा, तो बोलोगे सर सौ into x plus Y plus यहाँ दो एक्स वाई और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हो जाएगा सर दो सौ जमा एक्स जमा वाई। लेकिन इसमें कंडीशन आ जाता है, और कंडीशन मेरे भाई क्या होता है, जब एक्स का परसेंट यानी जब आपका प्रॉफिट का परसेंट जो है वो बराबर होता है आपके लॉस के परसेंट के, यानी जितने परसेंट का आपको लाभ होता है अगर उतने ही परसेंट का आपको हानि हो जाए तो मेरे भाई यहाँ पर क्या होगा, तो आप यहाँ बोलेंगे सर ये सौ हो गया, ठीक है। प्रॉफिट के लिए हम x का इस्तेमाल करते हैं और लॉस के लिए हम माइनस एक्स का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर दो इंटू हम x लिखेंगे और यहाँ पर ये हमारा हो जाएगा माइनस एक्स और डिवाइडेड बाई सर टोटल कितना हो जाएगा, तो टोटल हमारा हो जाएगा 200 प्लस एक्स और माइनस एक्स यहाँ पे। अब x माइनस एक्स ये ज़ीरो है तो ये पूरा कहानी ज़ीरो कर देगा, x इंटू एक्स यहाँ पर हो जाएगा सर कितना हो जाएगा, देखिए ज़ीरो है तो ये तो सर पूरा ज़ीरो हो गया, x इंटू एक्स यहाँ पर हो जाएगा माइनस दो इंटू एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये भी हमारा पूरा पूरा मेरे भाई खत्म हो जाएगा तो ये बचेगा हमारा 200, ठीक है। अगर आप दो से मेरे भाई काटोगे तो ये हो जाएगा, यानी ये फाइनली कन्वर्ट हो जाता है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड में। और ये हमें ध्यान रखना होता है कि जब हम दो आर्टिकल को बेचते हैं, दोनों को हम समान कीमत में बेचते हैं। ये पूरी दुनिया को पता था कि ये ऐसे होता है, लेकिन ये आया कहाँ से ना, ये मेरे भाई किसी को पता नहीं था, ये मैं गारंटी कह सकता हूँ ये बात। तो जब हम दो आर्टिकल को बेचते हैं, दोनों को हम बराबर सेलिंग प्राइस पर बेचते हैं, जहाँ पर एक को प्रॉफिट होता है एक को लॉस होता है, तो उस केस में हंड्रेड परसेंट मेरे भाई लॉस होगा और वो निकलेगा एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड से। तो तीन सवाल पूछा जाता है, दो सवाल पूछा जाता है, सवाल नंबर एक सीपी का रेशियो और सवाल नंबर एक प्रॉफिट या लॉस का रेशियो। अलग अलग वैल्यू है तो ये फॉर्मूला लगा दीजिए, और अगर मेरे भाई प्रॉफिट परसेंट हमारा लॉस परसेंट के ये बराबर हो गया तो ये फॉर्मूला लगा दीजिए। आपको एक प्यारे से क्वेश्चन में दिखाते हैं जो आपके सीजीएल के पेपर में पूछा गया सवाल है। आप इसी सवाल को देखिए, ये सवाल क्या है। दो घोड़े में से प्रत्येक को पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये की दर से बेचा जाता है। मेरा मर्जी चले ना तो इस पंद्रह सौ निन्यानवे को मैं ऐसा बना दूं कि पंद्रह सौ निन्यानवे दशमलव चार पाँच, ताकि दुनिया को लगे कितना कैलकुलेटिव डेटा है, बट असल में कैलकुलेशन के नाम पर कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर दो घोड़े को मैंने इतने रुपए में बेचा है, पहले को 25 परसेंट के लाभ पे, दूसरे को 20 परसेंट के हानि पे। पूरे सौदे में लाभ या हानि प्रतिशत जो है वो हमारा कितना है, पूरे सौदे में लाभ या हानि प्रतिशत जो है वो हमारा कितना है। अब अगर आप देखेंगे तो एक आर्टिकल को आपने 25 परसेंट के मेरे भाई प्रॉफिट में बेचा है, और दूसरे आर्टिकल को आपने जो है यहाँ पर सेकंड को ट्वेंटी परसेंट के लॉस में बेचा है। अब मज़े की बात वही वाली बात है कि हमने दो आर्टिकल बेचे और यहाँ पर दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। दोनों का क्या सेम है? तो सेलिंग प्राइस हमारा सेम है। तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो ओवरऑल हमारी कहानी क्या होगी? तो ओवरऑल भाई वही बात हो जाएगी। आप बोलोगे सर आपने अभी तो सिखाया hundred into x plus y plus यहाँ पर टू एक्स वाई और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा? तो डिवाइडेड बाई यहाँ दो सौ प्लस एक्स प्लस वाई, दो सौ प्लस एक्स प्लस वाई। अब यहाँ देखेंगे तो ये 25 और ये 20 है, तो 25 माइनस बीस, पच्चीस माइनस बीस, तो ये कितना हो जाएगा? 100 इंटू पाँच, ठीक है। उसके बाद 25 को यहाँ माइनस बीस के साथ गुना करो तो हो जाएगा माइनस का 500 और माइनस पाँच सौ का मेरे भाई दो गुना। देखो 25 को माइनस बीस के साथ गुना करो माइनस का 500, माइनस पाँच सौ का मेरे भाई दो गुना माइनस हो जाएगा मेरे भाई हज़ार और divided by 200 plus x plus y, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 200 और प्लस एक्स प्लस वाई, 25 माइनस बीस यानी कितना हो जाएगा तो यहाँ पर 5 हो जाएगा। 500 में से 1000 चला गया तो 500 में से 1000 चला गया तो माइनस का 500 हो जाएगा और नीचे अगर हम बात करते हैं तो हमारा 205 हो जाएगा, ठीक है। अब मेरे भाई ये प्रॉफिट वाला शब्द हटा दो, ये प्रॉफिट हटा दो, ये नाइदर प्रॉफिट नॉर लॉस हटा दो, हालाँकि लॉस ही होगा। ये तो खैर आपको कैलकुलेट करने की भी आवश्यकता नहीं थी। जैसे आपका आंसर माइनस में आया तो आप लॉस पे टिक कर देते हो और आपका आंसर मेरे भाई आ जाता। बाकी पाँच से काटना है तो काट लो, पाँच से तुम्हारा सौ बार में कटेगा और पाँच से इकतालीस बार में सौ बटे इकतालीस ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। तो किसी और तरीके से जाने की आवश्यकता नहीं है, सीधा हम फॉर्मूला लगाएँगे, फॉर्मूले के माध्यम से अपने सवालों को फटाक फटाक वहां पर लपेट लेंगे। आओ क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 को सीखते हैं क्या कहा गया है। दीपक ने एक वस्तु को थ्री पी में खरीदा है और 20% के लाभ पर बेच दिया। यदि वह इसे पी रुपए अधिक में खरीद, चार सौ अधिक में बेचता है तो उसका लाभ प्रतिशत 25% होता है। दीपक द्वारा अर्जित नया लाभ प्रतिशत क्या होगा यदि वह वस्तु को नए विक्रय मूल्य से तीन सौ रुपये कम पर बेचे। वेरी वेरी जो है बवाल क्वेश्चन आप कह सकते हैं यहाँ पे। पढ़िए जरा सवाल को और देखिए कैसे बन सकता है। तो दीपक ने किसी वस्तु को तीन पी में खरीदा, purchase an item at three P and sold it at twenty percent profit. तो यहाँ पर कैसे लिखेंगे, तो बोलेंगे सर ये हमारा सीपी है और यहाँ हमारा एसपी है। उसने खरीदा है कितने में, तो तीन पी में खरीदा है और बीस परसेंट के प्रॉफिट में बेच रहा है, यानी अपने आप का छः बटे पाँच। तो हम बोलेंगे सर यहाँ तीन पी के छः बटे पाँच में उसने बेच दिया। सीधा बोलोगे छः बटे पाँच कहाँ से आया, बीस परसेंट का मान एक बटे पाँच होता है, पाँच में खरीदा था तो छः में बेचा है। कहा गया had he purchase for P more, यदि उसने यहाँ पी ज़्यादा में खरीदा होता कितने में, तो भाई चार पी में खरीदा होता उसने, ठीक है। And sold it for four twenty more, his profit percent would be twenty five percent. तो यहाँ पर अब उसका प्रॉफिट कितना होता है, ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव का मतलब एक बटे चार है, यानी इस संख्या का एक बटे चार पी होता है, इसमें पी जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव पी हो जाएगा। तो पहले की तुलना में यहाँ पर जो है वो कितना ज़्यादा बोलेगा, तो पहले की तुलना में मेरे भाई दो सौ बीस ज़्यादा।
यानी इन दोनों का डिफरेंस हमारा कितना है तो 220 है। फिर से रिपीट कर देता हूँ, तीन पी में खरीदा था, बीस परसेंट का प्रॉफिट यानी अपने आप का छः बटे पाँच हो गया तो इतने में बेच रहा था। यदि पी कम ज़्यादा में खरीदा होता इतने में और पच्चीस परसेंट यानी इसका एक चौथाई यानी वन पी, इसमें वन पी जोड़ दो तो इतना में बेचे। तो पहले की तुलना में दो सौ बीस ज़्यादा था। इसमें से इसको माइनस करो तो ये अट्ठारह बटे पाँच है। अट्ठारह बटे पाँच का मतलब मेरे भाई कितना हो गया, तो आप यहाँ पर देखोगे सर ये देखो ये वैल्यू हमारी किसके बराबर अट्ठारह बटे पाँच यानी थ्री पॉइंट सिक्स पी। अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये थ्री पॉइंट सिक्स पी है, ठीक है। ये हमारा कितना है थ्री पॉइंट सिक्स पी है। पहले थ्री पॉइंट सिक्स पी में बेचता था, अब फाइव पी में बेचता है, यानी कितना मेरे भाई अधिक बेचा है उसने, तो बोलोगे वन पॉइंट फोर पी, और वन पॉइंट फोर पी की वैल्यू हमारी कितनी है तो हमारा दो सौ बीस है भाई यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर है ना अट्ठारह बटे पाँच यानी थ्री पॉइंट सिक्स, तो मेरे भाई यहाँ पर अच्छा डिफरेंस चार सौ बीस का है, चलो भाई डिफरेंस यहाँ चार सौ बीस लिख लो। तो वन पॉइंट फोर पी का मान हमें दे रखा है, यहाँ दशमलव हटाओगे तो जीरो आएगा और चौदह से काटोगे तो कितनी बार में तीन सौ बार में, तो पी का मान कितना निकल कर आ गया तीन सौ निकल के आ गया। अब क्वेश्चन में क्या कहा गया वो देखो, what would have been the new profit percent earned by Deepak if he sold the item at 300 less than the new selling price। यदि वह नया वाला सेलिंग प्राइस से 300 कम में बेचेगा, यदि वो नया वाला से 300 कम में बेचेगा तो यहाँ पर उसको कितने का प्रॉफिट होगा। What would have been the profit percent earned by Deepak if he sold the item at 300 less than the new selling price। अब यहाँ पर बहुत लोग क्या करते हैं मैं बता रहा हूँ, वो क्या करेंगे, पी के वैल्यू को रख के कॉस्ट प्राइस निकालेंगे, पी के वैल्यू को रख के सेलिंग प्राइस निकालेंगे, फिर उसके बाद इसमें से और कम करेंगे। इतना झंझट क्यों करना भाई? तुम एक बात बताओ, तुमको क्या निकालना है, प्रॉफिट का परसेंट ही निकालना है ना, तो यहाँ पर लिखो तुम सीपी और यहाँ पर लिखो तुम एसपी। अब जो बोलूँगा वो देखना। पहले तुम कितने में खरीदते थे, तीन पी में खरीदते थे, और कहा गया कि यदि वह नया वाला सेलिंग प्राइस से 300 कम में बेचे। अगर मैं पी का मान 300 कह रहा हूं तो क्या मैं उल्टा 300 को पी नहीं कह सकता? ये बताना। मैं ये भी तो कह सकता हूँ तीन सौ रुपये का मतलब पी होता है। यदि मैं इसमें से तीन सौ रुपये कम करने की बात करूँ तो मुझे भाई तीन सौ माइनस करना है। मैंने कहा यार तीन सौ का मान पी होता है तो तीन सौ के जगह पी माइनस कर दो, पाँच में से पी माइनस कर दो तो मेरे भाई चार पी हो जाएगा। यानी खरीदा हमने तीन पी में था, बेचा हमने चार में, तीन का सामान चार में, एक का फायदा तीन पे, तैंतीस दशमलव तीन तीन percent option number D answer है। बात खत्म। हर चीज़ की वैल्यू क्यों निकालनी, क्यों इतनी मेहनत करना है यहाँ पे बैठ के कि अच्छा नहीं सीपी का मान निकालेंगे, फिर एसपी का मान निकालेंगे, फिर हम कम करेंगे, अपने आप को उलझाएंगे, और उसके बाद जहाँ बनाने थे पांच सवाल अपने आप को दो में समेट के मेरे भाई अपने आप की बत्ती गुल कर लेंगे। क्यों करना इतना?
तीन सौ रुपये कम करने थे ना, तो तीन सौ का मतलब पी भी तो होता है, तो इसमें से पी कम कर लो यानी चार पी कर लो। तीन के सामान को चार में बेचते हुए एक का फायदा तीन पे और एक बटे तीन कितना होता है, तो तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट होता है।
इसके अलावा किसी भी भाई का कोई भी डाउट रहता है तो इस कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बता देना, मैं पर्सनली आप लोगों के हर एक कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, जानकारी मिली, आप सेटिस्फाई हुए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आगे लोगों तक भी अपने शेयर ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, मन लगाकर तैयारी करिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।